Hello, welcome to my channel Computer Shagoofi. My name is Shagoofi Anjum. Today we will learn about a stack program using array. तो यहाँ पे हमने कई सारे ऑपरेशन देखे थे इससे पहले वाली वीडियो में isEmpty, isFull, peek operation and push operation and pop operation. तो उसी की ही आज हम कोडिंग करने वाले हैं इस वीडियो के, इस वीडियो के जरिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने कोडिंग यहाँ पे पहले से ही लिख दी है। द रीजन इज दैट कि जो कोडिंग है वो अगर हम लिख के यहाँ पे परफॉर्म करते हैं तो काफी बच्चों को प्रॉब्लम रहती है कि मैम इधर उधर हो जाता है, समझ में नहीं आता। तो यहाँ पे हमने पहले से ही कोडिंग लिख ली, लिख ली है, तो जैसे कि आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आप चाहें तो अपनी कॉपी में लिख भी सकते हैं। तो कोशिश पहले यही किया करिए कि आप खुद से काम करें, ठीक है। जैसे कि हमने पुराने वीडियो में आपको इस सब चीजों के बारे में बताया है, ठीक है, विद ड्राई रन करके दिखाया है, ये सारी चीजें हमने समझाई हैं। तो अब हम कोडिंग की हेल्प से इसको देंगे। चलिए, तो देखिए सबसे पहले हमने क्या करा है, हैश इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच लगाया हुआ है जो कि हमारी लाइब्रेरी है। अब हमने यहाँ पे ग्लोबली डिक्लेयर कर दिया है मैक्स साइज, तो मैक्स साइज इसका 8 है, ठीक है। तो इसका मतलब जो हमारी स्टैक बनेगी, जो हमारी स्टैक बनेगी, तो ये हमारी स्टैक बन गई। चलिए, तो देखिए यहाँ पे हमारी जो स्टैक है वो 8 एलिमेंट अपने अंदर रख सकती है, ठीक है। स्टैक जो है वो 8 एलिमेंट अपने अंदर रख सकती है। अब हम कह रहे हैं जो टॉप है वो माइनस वन है, विच मीन्स अभी स्टैक के अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है, ये माइनस वन है। ओके, चलिए, तो अभी हम इसको डिस्कस करते हैं। यहाँ पे इज एम्प्टी फंक्शन है, इज फुल है, पीक है। तो देखिए इज एम्प्टी, इज एम्प्टी अगर हम बोल रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं टॉप क्या है हमारा माइनस वन है, ठीक है। मतलब स्टैक के अंदर कुछ भी नहीं पड़ा है। अब जब कुछ नहीं पड़ा है तो भाई वहां पे टॉप क्या होने वाला, माइनस वन होने वाला है, ठीक है। तो if top equals to equals to minus one then return one, इसका मतलब है आप रिटर्न वन करो, विच मीन्स ट्रू रिटर्न होगा, ठीक है। और अगर रिटर्न जीरो हुआ, इसका मतलब क्या है, फॉल्स, मतलब जो हमारी स्टैक है वो एम्प्टी नहीं है। अब इसी तरह से इस फुल फंक्शन देखिए, इस फुल फंक्शन का मतलब ये है कि स्टैक जो है वो पूरी तरह से भरी हुई है, है ना, पूरी तरह से भरी हुई है। मतलब देखिए इसके अंदर एलिमेंट सारे पड़े हुए हैं, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 एंड 80। तो स्टैक जो है वो हमारी पूरी तरह से फिल है, भरी हुई है। इसका मतलब टॉप जो है वो मैक्स साइज के एकदम इक्वल है, ठीक है? टॉप क्या है? मैक्स साइज़ के एकदम इक्वल है। अब यहाँ पे अगर आप एलिमेंट को ज़ीरो से सेवन तक के चला रहे हो, ठीक है? इसका मतलब कितने एलिमेंट हैं यहाँ पे? एट हैं। तो एट इक्वल्स टू एट जो कि हमारा पूरा स्टैक क्या है? फिल है, ये बता रहा है, ठीक है? और अगर स्टैक बिल्कुल भरा हुआ है तो ये क्या रिटर्न करेगा? ट्रू, ठीक है? भाई इसके अंदर जगह ही नहीं है, अब एलिमेंट को इंसर्ट कैसे करें, ठीक है? और यहाँ पे हमने फॉल्स लिख रखा है कि अगर मान लीजिए इसके अंदर एट इक्वल्स टू एट नहीं है, मतलब मैक्स साइज़ के बराबर टॉप नहीं है, तो हम फॉल्स को रिटर्न करेंगे। ओके, इंट पीक, तो पीक फ़ंक्शन देखिए क्या है, रिटर्न स्टैक टॉप। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, स्टैक टॉप यहाँ मतलब यहाँ पे हम बैठे हुए हैं, ठीक है। अब टॉप कितना है, सेवन, ठीक है। स्टैक की सेवेंथ एलिमेंट पे जो भी पड़ा है वो फेच करके मुझे दे देगा, विच मीन्स 80 पड़ा है तो ये 80 दे देगा। ओके, इतनी बात समझ में आई। तो यहाँ पे जब भी आप इस इंट पीक फ़ंक्शन को कॉल करोगे तो जो भी टॉप ऑफ़ द एलिमेंट है, क्योंकि हमने यहाँ पे इसमें इंडेक्स में टॉप को पास किया है, तो वो हमारा आ जाएगा। ओके, इसके बाद हम देखेंगे function to delete from the stack. तो यहाँ पे देखिए फ़ंक्शन को डिलीट करना है, हमने ये चीजें कई बार आपको बताई हैं, इससे पहले वाली वीडियो में हमने बताई है। बस यहाँ पे क्या है कि मैं कोड को लेके आई हूँ, ठीक है। वहाँ पे क्या है कि मैंने कोड को खुद लिखा था और फिर हमने देखा था, ठीक है। तो यहाँ पे कोड आपके पास लिखा हुआ है, आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इस कोड को पढ़ने के लिए, ठीक है। इंट पॉप, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमें पॉप ऑपरेशन को परफॉर्म करना है। तो देखिए पॉप ऑपरेशन का मतलब क्या है, डिलीट, डिलीशन परफॉर्म करना है, ठीक है, डिलीशन परफॉर्म करना है। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो ध्यान दीजिएगा जरा, डिलीशन से पहले क्या हम एक बार पुश ऑपरेशन को देख सकते हैं पहले? चलो पुश ऑपरेशन को इसलिए देख लेते हैं क्योंकि हमारी स्टैक अभी एम्प्टी है, हम चाहते हैं इसको फिल करें और फिर डिलीट करें इसके अंदर से, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले पुश ऑपरेशन जो परफॉर्म हुआ इंट डेटा, मतलब यहाँ पे एक डेटा को हमने पास किया, ओके। तो डेटा हमारा मान लो मान लो हमने पुश ऑपरेशन के अंदर टेन को पास किया, ठीक है, मान लो टेन को पास किया। तो देखो ये सबसे पहले क्या चेक कर रहा है, is full, is full, ऐसा तो नहीं हमारी स्टैक भरी हुई है, तो इस फुल जैसे ही कॉल हुआ, ठीक है, इस फुल जैसे ही कॉल हुआ तुरंत ये क्या करेगा, तुरंत ये जाएगा पिछले वाले इस फुल पे और यहाँ पे चेक करेगा टॉप जो है मैक्सिमम साइज़ के बराबर तो नहीं है। अब टॉप कितना था हमारा, टॉप अभी माइनस वन है और minus one equals to equals to maximum size which means eight, तो इसके बराबर तो नहीं है, नहीं है, है ना, इसके बराबर नहीं है। तो जब इसके बराबर नहीं है तो क्या होगा, इसके बराबर नहीं है तो क्या होगा? अब हम क्या कह रहे हैं, इसके बराबर नहीं है तो आप देखो यहाँ क्या लिखा है, इसके बराबर नहीं है मतलब if not लगा है, not is full, not is full मतलब अगर फुल नहीं है, इस फुल को चेक किया मतलब इस फुल ये जो फ़ंक्शन है इसको हमने कॉल किया है, जैसे ही कॉल किया आप कहाँ पहुँचे, आप यहाँ पहुँचे, आपने इस फ़ंक्शन को देखा और इस फ़ंक्शन को देखा और टॉप और मैक्सिमम साइज़ को इक्वल मिलाया, अगर यहाँ पे रिटर्न क्या आया, फॉल्स आया, जब रिटर्न फॉल्स आया तो हम क्या कह रहे हैं, रिटर्न फॉल्स आया तो हम क्या कह रहे हैं कि टॉप को आप इंक्रीज करो, टॉप को आप इंक्रीज करो। अब टॉप कितना था हमारा, टॉप था हमारा माइनस वन, है ना, टॉप था हमारा माइनस वन। अब हम कह रहे हैं टॉप को इंक्रीज करो, तो टॉप को जब इंक्रीज करोगे तो minus one plus one which is zero, ठीक है। तो यहाँ पे हम आ गए हैं इस जीरो पे, ठीक है। अब हम क्या कह रहे हैं, स्टैक के टॉप में डेटा डाल दो। डेटा क्या लाए हो बेटा, यहाँ पे टेन लाए हो, ठीक है। तो हम कह रहे हैं स्टैक का टॉप, स्टैक का टॉप क्या है बेटा, वन है ना, क्योंकि अब सॉरी जीरो, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे निकाला है। तो इसको अब हम क्या कह रहे हैं, इसमें डेटा डाल दो। डेटा क्या है, टेन, इसको हमने डाल दिया यहाँ पे। ओके, क्लियर हुआ। अब देखिए हम कह रहे हैं पुश करो फिर से, पुश करो ट्वेंटी को। अब देखो पुश कर रहे हैं हम फिर से ट्वेंटी को, तो देखो ध्यान देना, is full, is full फिर से चेक करेगा जाके। अब इस फुल जब चेक करेगा जाके, पिछले वाले हमारी स्लाइड में हम चलते हैं, तो टॉप कितना है अब हमारे पास, जीरो, मैक्सिमम साइज कितना है, एट, अभी भी क्या है ये इक्वल नहीं हुआ, इसका मतलब क्या रिटर्न कर देगा ये, जीरो रिटर्न करके हमें बाहर फेंक देगा ये, और बाहर लेके आया। अब हम क्या कह रहे हैं कि भाई इस फुल जो है वो तो हमारा हुआ नहीं, तो नॉट यहाँ लगा हुआ है, तो नॉट है तभी इसके अंदर हम जा पा रहे हैं। तो टॉप हमारा क्या कर दो, वन कर दो, प्लस वन करो, तो जीरो है टॉप हमारा, प्लस वन करोगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे आ गए हम। अब जब हम यहाँ पे आ गए तो हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि आप जो भी डेटा लाए हो वो स्टैक टॉप के स्टैक में डाल दो। तो स्टैक जो है टॉप क्या है हमारा वन, इसमें क्या है ट्वेंटी आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ये इंसर्ट हो गया। बात समझ में आई। अब हम यहाँ पे हमने दो बार आपको समझा दिया, अगर आपको नहीं समझ में आया आप देखो जाके दोबारा देखो। अब हम इसको एक काम कर रहे हैं, पूरी तरह से इसको फिल कर दे रहे हैं, ये बार बार कॉल होगा और बार बार ऐसे ही चलेगा। और पुश ऑपरेशन आप बार बार यहाँ लिखोगे, जैसे पुश थर्टी, पुश फोर्टी किया आपने, पुश इस तरह से जैसे ही आप कॉल करोगे ना, आप पुश थर्टी करोगे तो यहाँ पे देखिए फिर दोबारा से यहीं पे चलेगा। इस फुल, इस फुल तो नहीं हुआ है अभी क्योंकि हमारा सेवन के इक्वल आया ही नहीं है, ठीक है। फिर टॉप क्या होगा, प्लस वन होगा। जब टॉप प्लस वन होगा तो मतलब टू पे पहुँच गए, जब टू पे पहुँच गए तो थर्टी यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। कैसे थर्टी इंसर्ट होगा, डेटा में क्या पड़ा है, थर्टी पड़ा है, थर्टी कहाँ आ जाए, स्टैक के टॉप में। ओके हो गया। इसी तरह से अब हम पुश करेंगे फोर्टी, तो पुश देखिए फोर्टी जब करेंगे तो इस फुल, अभी भी कंडीशन हमारी कैसी है, नॉट इस फुल लिखा है, इसका मतलब कंडीशन हमारी कैसी है, ट्रू है, ठीक है।
तो अब हम इसके अंदर जाएँगे और इसके अंदर जाने के बाद टॉप को प्लस वन करेंगे। तो टॉप को plus one which means top three पे आ गया। जब टॉप थ्री पे आया जो डेटा है वो हम स्टैक के टॉप में डाल देंगे, फोर्टी यहाँ आ गया। इसी तरह से हम करते चलेंगे और डेटा को इंसर्ट करते जाएँगे जब तक के सेवन, सात डेटा नहीं इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से देखिए हमने डेटा को इंसर्ट कर लिया, तो ज़ीरो से लेके सेवन तक के डेटा को इंसर्ट कर लिया। अब देखिए, अब मेरी यहाँ पे जो, यहाँ पे स्टैक जो है वो पूरी तरह से भर चुका है, है ना। यहाँ पे अगर हम बात करें तो स्टैक क्या हो चुका है, पूरी तरह से भर चुका है। तो अब अब हम अगर इस फुल कंडीशन को चेक करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलने वाला है मुझे, यहाँ पे हमें मिलने वाला है कि अब टॉप जो है वो मैक्स साइज़ के बराबर आ चुका है। अब टॉप जो है वो मैक्स साइज़ के बराबर आ चुका है। अब जब टॉप मैक्स साइज़ के बराबर आ चुका है तो इस फुल नॉट जो है वो कंडीशन जो है फॉल्स हो गई। अब जब कंडीशन फॉल्स हुई तो एल्स वाले पार्ट पे हम मूव कर गए, ठीक है, क्योंकि हमारा ये टॉप के बराबर आ चुका है तो उसने रिटर्न क्या करा होगा, रिटर्न वन किया। अब जैसे रिटर्न वन किया तो इस वाली कंडीशन पे तो हम जा नहीं सकते, इस फुल कंडीशन पे अब हम नहीं जा सकते। अब हम एल्स पार्ट पे जाएँगे और यहाँ क्या लिख के आएगा, could not inserted data stack is full, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एल्स में यूजिंग प्रिंटफ फ़ंक्शन हमने यहाँ पे एक मैसेज पास कर दिया है कि अब हमारी जो स्टैक है वो फुल हो चुकी है, अब यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं इंसर्ट हो सकती। ओके, अब देखिए ध्यान दीजिएगा, अब हम कह रहे हैं पॉप करिए आप, ठीक है। तो अब जब हम पॉप करेंगे तो सबसे पहला हमारा काम ये रहेगा कि आप इस एम्प्टी फ़ंक्शन को चेक कर लीजिए। ऐसा तो नहीं कि हमारी जो स्टैक है वो एम्प्टी है, मतलब खाली है पूरी तरह से, है ना। ऐसा तो नहीं कि हमारी जो स्टैक है वो खाली है पूरी तरह से। तो देखो अब हम जब इस एम्प्टी फ़ंक्शन को चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या है, इस एम्प्टी को जैसे ही चेक करेंगे आप पीछे वीडियो में जाइए, पीछे स्लाइड पे जाइए और यहाँ पे चेक करिए इस एम्प्टी, मतलब टॉप अगर माइनस वन है, क्या टॉप माइनस वन है? टॉप तो भी सेवन है, तो इसका मतलब एम्प्टी तो नहीं है, है ना। और जब एम्प्टी नहीं है तो हम कह रहे हैं जो स्टैक के टॉप में पड़ा है, स्टैक के टॉप में बेटा क्या पड़ा है, एट्टी पड़ा है ना, उसको हम कह रहे हैं डेटा में स्टोर कर दो। तो डेटा अभी हमें क्या मिला, डेटा हमें मिला एट्टी, ठीक है, उसमें हमने स्टोर कर दिया। अब टॉप को माइनस वन कर दो, जैसे ही टॉप को माइनस वन किया तो सेवन से घट के सिक्स पे आ गया, तो टॉप हमारा यहाँ आ गया, ठीक है। और जो भी डेटा में स्टोर किया है एट्टी उसको लेके बाहर आ गया ये। तो इतना काम हो रहा। अब हम दोबारा अगर हम पॉप ऑपरेशन को परफॉर्म करेंगे तो यहाँ टॉप है हमारा, तो अब हम देखिए इस एम्प्टी, इस एम्प्टी है क्या, हमारा माइनस वन पे पहुँच गया क्या टॉप, नहीं अभी सिक्स है टॉप। तो स्टैक के टॉप में क्या पड़ा है, सत्तर, वो कहाँ आ जाएगा डेटा के अंदर, तो सत्तर यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब वही डेटा रिटर्न किया तो सत्तर यहाँ पे हमें मिल गया, ठीक। इसी तरह से हम अब टॉप को हम डिक्रीज कर रहे हैं तो टॉप यहाँ आ गया। जब टॉप हमने यहाँ ले लिया तो अब हम क्या करेंगे, जब टॉप हमने यहाँ ले लिया तो अब देखिए अब हम दोबारा से पॉप फ़ंक्शन को कॉल कर रहे हैं, ISEMPTY, क्या टॉप हमारा माइनस वन पे पहुँच गया? नहीं पहुँचा। फिर हम क्या कह रहे हैं, स्टैक के टॉप में डेट जो भी वैल्यू है वो डेटा में डाल दो। तो डेटा में हमारी क्या वैल्यू आ गई, अब सिक्सटी बेटा आ गई। अब जब सिक्सटी आ गई तो टॉप को फिर हम कह रहे हैं माइनस वन कर दो। जब टॉप को माइनस वन किया, अभी फाइव है, टॉप कितना हो गया, अब फोर हो गया। तो जब फोर हो गया टॉप तो अब हम डेटा को हमने रिटर्न कर लिया तो सिक्सटी हमारे पास पहुँच गया। चलिए अब फिर से चेक करिए, क्या टॉप हमारा, अब पॉप फ़ंक्शन को हमने दोबारा कॉल किया। अब हम कह रहे हैं कि ISEMPTY, क्या एम्प्टी है? नहीं, अभी टॉप हमारा क्या है, माइनस वन के करीब नहीं पहुँचा है। तो जब तक के माइनस वन के करीब नहीं आएगा तब तक कि अगर हम पॉप फ़ंक्शन को कॉल करते रहेंगे, तब तक कि अगर हम पॉप फ़ंक्शन को कॉल करते रहेंगे तो हमें ये वैल्यूज रिटर्न करता रहेगा। मान लीजिए हमने सारी वैल्यूज को उठा के फेच कर लिया, मान लीजिए, ठीक है, मान क्या लीजिए क्योंकि मैंने तीन चार बार इस चीज को रिपीट करी है, मुझे नहीं लगता वीडियो को लेंदी करना चाहिए, तो मैंने ये सारी पॉप कर ली है वैल्यूज, ठीक है। अब हम पॉप कर रहे हैं दोबारा से, ठीक है। अब हमारा जो टॉप है वो माइनस वन पे आ चुका है, ठीक है। टॉप जो है अब माइनस वन पे आ गया क्योंकि जीरो वैल्यू को खाली करा। अब हमने टॉप को हमने क्या करा, माइनस वन किया, which means जब जीरो माइनस वन करेंगे तो माइनस वन पे आ गया, तो अब हमारा टॉप माइनस वन है। तो जब हम is empty, not is empty, मतलब अब not ISEMPTY होगा तभी इसके अंदर हमारी कंडीशन के अंदर जाएगा, लेकिन अब ISEMPTY को जब हम कॉल करेंगे तो देखो टॉप हमारा क्या है, माइनस वन है, तो यहाँ पे ये ट्रू रिटर्न करेगा, मतलब वन रिटर्न करेगा। अब जैसे ही वन रिटर्न करेगा तो ये इस वाले पार्ट में तो जाएगा ही नहीं, एल्स वाले पार्ट में जाएगा और लिख के आएगा could not retrieve data, stack is empty, because यहाँ पे स्टैक खाली हो चुकी है। अब हम क्या क्या यहाँ पे पॉप करें, ठीक है। तो कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा because जो हमारी स्टैक है वो एम्प्टी हो चुकी है। ओके, तो यहाँ पे यही बेसिकली इसका मेन फ़ंक्शन लिखा गया है। तो मेन फ़ंक्शन में हमने सबसे पहले पुश किया 44 को, आफ्टर that 10 को पुश किया है, फिर 62 को, फिर 123 को एंड 15 को, ठीक है। अब फिर हम कह रहे हैं कि आप पीक एलिमेंट को निकालो, तो पीक एलिमेंट कितना है बेटा यहाँ पे 15 है, तो 15 को ये बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो पीक एलिमेंट देखिए, जैसे ही पीक एलिमेंट पे ये जाएगा तुरंत इस वाले फ़ंक्शन पे ये मूव करेगा, ये वाले फ़ंक्शन पे मूव करेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं इंट पीक रिटर्न टॉप, तो रिटर्न टॉप कर रहे हैं तो टॉप ऑफ़ द स्टैक क्या है यहाँ पे बेटा 15 है, तो ये 15 को रिटर्न कर देगा। तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा 15। अब हम देख रहे हैं कि एलिमेंट यहाँ लिखा हुआ है, एक सिंपल मैसेज दिया हुआ है, वाइल ISEMPTY, ठीक है, वाइल ISEMPTY, not अगर एम्प्टी है तो Not empty तो है नहीं, क्योंकि आप देख सकते हो स्टैक में इतनी सारी वैल्यूज़ हैं। अगर not empty होता तो इसमें, इस लूप के अंदर ना जाता ये। तो अब देखिए हम क्या कह रहे हैं, पॉप फ़ंक्शन को कॉल किया है और डेटा को रिट्रीव किया है। तो पॉप फ़ंक्शन को कॉल किया तो 15 आ गया हमारे पास, ठीक है। पॉप फ़ंक्शन कैसे ऑपरेट होता है ये मैंने अभी बताया, ठीक है। और फिर टॉप यहाँ पहुँच गया होगा क्योंकि माइनस हो गया है। अब फिर से हम कह रहे हैं जब तक एम्प्टी ना हो जाए जब तक चलाते रहो इसको। तो पॉप को दोबारा कॉल किया और डेटा में हमें क्या मिल गया, 123 मिल गया, ठीक है। फिर टॉप को हमने नीचे किया, फिर पॉप को कॉल किया। अब जब पॉप को कॉल किया तो हमें क्या डेटा मिला, 62। अब क्योंकि ये कब तक के चलेगा यहाँ देख लीजिए, वाइल लूप में क्या लिखा है, is empty, जब तक कि ये खाली ना हो जाए तब तक के सारी की सारी वैल्यू क्या हो जाए मेरे पास, फेच हो जाए। तो देखिए सारी की सारी वैल्यूज अब हमारी आ जाएँगी ऐसे। और जो भी डेटा है परसेंट डी में देखिए डेटा है तो ये डेटा यही प्रिंट हो जाएगा 15, 123, 62, 10, 44, ओके। तो यहाँ पे हमने क्या करा है, डेटा यहाँ पे हमने पूरा का पूरा पॉप करवा लिया है। अब हम देखिए अगर हमने पूरा का पूरा डेटा पॉप करवा लिया है तो एक बात बताइए मुझे, क्या इसके अंदर कोई भी स्टैक के अंदर क्या कोई भी वैल्यू एग्जिस्ट कर रही होगी? नहीं कर रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या करा, स्टैक फुल चेक किया है और स्टैक क्या एम्प्टी है, ये दोनों चीजें हमने चेक करी है। तो देखिए इस फुल यहाँ लगाया और यूजिंग टर्नरी ऑपरेटर यहाँ पे हमने एक्सप्रेशंस को पास किया है। अगर देखिए इस फुल अगर कंडीशन हमारी सही है तो ये पहला वाला ये ट्रू प्रिंट कर देगा, अगर कंडीशन ये फॉल्स है तो इस वाले पे चला जाएगा ये, ठीक है। टर्नरी ऑपरेटर किसी ने नहीं पढ़ा है तो पहले वो उसको पढ़ के आए। इस एम्प्टी में क्या होगा, इस एम्प्टी हमने चेक करना है। तो देखिए अगर हमारी स्टैक एम्प्टी होगी तो ट्रू रिटर्न करेगा, अगर हमारी स्टैक एम्प्टी नहीं होगी तो फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। अगर ये कंडीशन सही है तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, मतलब एक्सप्रेशन टू वाला कॉल होगा और एक्सप्रेशन थ्री वाला फिर इसके बाद आफ्टर that. अब देखिए मेरी बात समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा इस बात को कि अभी तक हमने सारी की सारी वैल्यूज को फेच कर लिया, ठीक है। अब टॉप हमारा क्या होगा, माइनस वन हो चुका होगा। और अब हम कह रहे हैं इस फुल है क्या, इस फुल कब होता है बच्चा, जब होता है जब टॉप जो है वो मैक्स साइज़ के इक्वल हो। तो मैक्स साइज़ के इक्वल तो आपको नहीं दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पे तो आपको फॉल्स मिलने वाला है, ओके। अब is empty check करिए, is empty कब होता है, जब टॉप हमारा माइनस वन होता है। जब टॉप हमारा माइनस वन होता है तो क्या होता है बेटा, इस एम्प्टी होता है। तो यहाँ पे मुझे ट्रू मिलने वाला है, इसका मतलब यहाँ तो फॉल्स मिलेगा क्योंकि स्टैक हमारी फुल नहीं है और क्योंकि हमने सारे एलिमेंट पॉप करवा लिए हैं तो स्टैक एम्प्टी तो होगा, ओके। तो इसको अब हम रन करवा के देखते हैं और अच्छे से इसको और देख लेते हैं और समझ लेते हैं। और मैंने जो कोड है उसको पहले से ही लिख रखा है, कोड को हमने बेसिकली पहले से इसलिए रख, लिख रखा है बिकॉज़ रीजन इज़ दैट कि हम इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहते हैं। ठीक है? होप आपको समझ में आया होगा और चलिए देखिए यहाँ पे ये कोड हमारा लिखा हुआ है और इसको जल्दी से हम रन करके देखते हैं। बिल्कुल वही कोड हमने यहाँ पे लिख रखा है। ठीक है, इसको हम जल्दी से रन करके देखते हैं, कंट्रोल ऑल्ट एन। तो जैसे ही हमने इसको रन करवाया, ये कोड हमारा रन हो रहा है और यहाँ पे अब देखिए सबसे पहला हमारा जो कोड है उसमें इसने 15 दिया, क्योंकि पहले हमने, अगर आपने ध्यान दिया हो वीडियो पे, तो यहाँ सबसे पहला क्या है, पीक ऑपरेशन परफॉर्म हुआ है। सबसे पहला कौन सा ऑपरेशन था, पीक, जिसमें 15 हमने यहाँ पे वैल्यू को निकाला भी था ड्राई रन करके। तो यहाँ पे बेसिकली आप यही देख सकते हैं, तो 15 यहाँ आ रहा है। ठीक है, अब हमने सारे एलिमेंट को जब पॉप किया तो 15, 123, 62, 10 और 44 आ रहा है। तो जैसे कि आप इसमें देख सकते हो कि ये भी हमने वैल्यूज को निकाला था, देखिए 15, 123 और 62, क्योंकि पॉप ऑपरेशन हुआ है। अब यहाँ पे अब आप देख सकते हो स्टैक फुल तो नहीं बची बिकॉज़ सारे के सारे एलिमेंट हमने निकाल लिए हैं। स्टैक एम्प्टी है, ये आप चेक कर सकते हो, हाँ, क्योंकि भाई हमने सारे के सारे एलिमेंट निकाल लिए हैं तो ये ट्रू रिटर्न कर रहा है। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक करके जाइएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और अटेंडेंस को अपने मार्क कर दिया करो लाइक करके, कमेंट करके।